दोस्तों, अगर आप गैलरी के photo का PDF बनाना चाहते हैं, किसी को भेजना चाहते हैं, व्हाट्सअप करना चाहते हैं या फिर किसी फैमिली को भेजना चाहते हैं PDF बनाकर अपने photo को, तो फिर आज के इस वीडियो में आप सभी को बताया गया है किस तरीके से आप अपने गैलरी के किसी भी photo को PDF में डालकर किसी को भी भेज सकते हैं या फिर व्हाट्सअप कर सकते हैं, किसी को भी मतलब एक्स वाई जेड किसी को भी भेज सकते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले आप सभी को एक एप्लीकेशन की ज़रूरत पड़ेगी। आप सभी देख लीजिए, इस एप्लीकेशन को आप सभी को प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लेना है। प्ले स्टोर पर एप्लीकेशन नहीं मिल रहा है तो आपको लिंक मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में, आप सभी वहां पर क्लिक करके इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं। तो जब ये एप्लीकेशन डाउनलोड हो जाए तब आपको इसको ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद में दोस्तों यहाँ पर आप सभी को कई सारे ऑप्शन देखने को मिलेंगे। यहाँ पर दोस्तों आप सभी देख सकते हैं बिजनेस कार्ड का अगर आप PDF बनाना चाहते हैं तो बिजनेस कार्ड पर क्लिक कर लीजिए इस तरह से। अगर आप I card का PDF बनाना चाहते हैं तो I card पर क्लिक कर लीजिए। मतलब कि दोस्तों यहाँ पर कई सारे ऑप्शन दिए गए हैं। आपको क्या करना है दोस्तों, ऑल डॉक्स पर क्लिक करना है। यहाँ पर दोस्तों ऑल डॉक्स पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर दोस्तों आप सभी को कुछ करना नहीं है। केवल दोस्तों नीचे आप सभी को कैमरे का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, गैलरी का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, तो आपको साइड में जो गैलरी का ऑप्शन दिखाई दे रहा है इस पर क्लिक कर देना है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों यहाँ से आप सभी को उस photo को सेलेक्ट कर लेना है जिसे दोस्तों आप सभी pdf file में डालना चाहते हैं। एग्जाम्पल के लिए दोस्तों यहाँ पर मैं इस तरीके से इस photo को सेलेक्ट कर लिया। यहाँ पर दोस्तों photo पर एक सेकंड दबा कर रखना है, यहाँ पर मार्क का ऑप्शन आ जाएगा। आपको केवल यहाँ पर मार्क लगाना है इस तरीके से। जितने photo पर आप मार्क लगाएंगे उतना photo दोस्तों यहाँ पर pdf में ऐड हो जाएगा। तो यहाँ पर दोस्तों आप सभी देख सकते हैं, यहाँ पर मैं सात आठ photo ऐड कर लिया हूँ। यहाँ पर दोस्तों मैंने नौ photo ऐड कर लिया है। यहाँ पर एक और ऐड कर लेता हूँ। यहाँ पर टेन photo मैंने ऐड कर लिया है। यहाँ पर दोस्तों आप सभी को साइड में दिखाई दे रहा होगा कितने photo आपने सेलेक्ट किया है और नीचे आप सभी को डन का ऑप्शन भी दिखाई दे रहा है, इस पर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आप सभी को क्रॉपिंग करने के लिए बोलेगा तो आप सभी इस तरीके से इसे क्रॉप भी कर सकते हैं। हो सकता है दोस्तों आप सभी का कोई डॉक्यूमेंट हो तो यहाँ पर दोस्तों आप सभी इस तरीके से डॉक्यूमेंट को भी क्रॉप कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आप सभी को एक एक करके आप सभी को नेक्स्ट करके क्रॉप कर लेना है। सारे photo को क्रॉप करने के बाद में दोस्तों आप सभी को तीर के आइकॉन पर क्लिक कर देना है। जैसे दोस्तों आप तीर के आइकॉन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर दोस्तों आप सभी का कुछ इस तरीके का ऑप्शन आ जाएगा। यहाँ पर दोस्तों आप सभी जो है कलर वगैरह भी चूज कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर मैं कलर पर क्लिक करता हूँ। यहाँ पर दोस्तों आप सभी कलर को भी सेट कर सकते हैं। उसके बाद आपको क्या करना है, सही वाले निशान पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर दोस्तों आप सभी का pdf file बनकर बिल्कुल तैयार हो रहा है। अब यहाँ पर दोस्तों PDF बन चुका है, जैसा कि आप वीडियो में देख सकते हैं। यहाँ पर साइड में दोस्तों आप सभी को ट्रिपल डॉट दिखाई दे रहा होगा, इस पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आप सभी को pdf JPG का ऑप्शन दिखाई देगा, इस पर दोस्तों आप सभी को क्लिक कर देना है। जैसे दोस्तों pdf JPG पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर दोस्तों आप सभी को नीचे कई सारे ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। यहाँ पर दोस्तों आप सभी को क्या करना है, सेव पर क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आप सभी को इंटरनल स्टोरेज पर क्लिक करके इसे सेव कर लेना है। यहाँ पर दोस्तों फोल्डर सेलेक्ट करने के लिए बोल रहा है तो यहाँ पर दोस्तों आप सभी को यूज़ this folder पर क्लिक कर देना है इस तरीके से। उसके बाद यहाँ पर अलाउ कर देना है। अब यहाँ पर दोस्तों सेविंग होना शुरू हो चुका है, जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं सेविंग हो चुका है। यहाँ पर दोस्तों सेव सक्सेसफुली का ऑप्शन आ चुका है। अब हमें क्या करना है, डन पर क्लिक कर देना है। डन पर क्लिक करने के बाद में दोस्तों अब हम चलेंगे अपनी गैलरी के अंदर। हम देखेंगे कि हमारा photo वाला PDF सेव हुआ है या फिर नहीं हुआ है। तो यहाँ पर दोस्तों मैं क्या करता हूँ, अपना फाइल मैनेजर को ओपन कर लेता हूँ। फाइल मैनेजर ओपन करने के बाद में दोस्तों यहाँ पर आप सभी देख सकते हैं, यहाँ पर दोस्तों डॉक स्कैनर के नाम पर यहाँ पर pdf आ चुका है। जैसा कि वीडियो में आप सभी देख सकते हैं, यहाँ पर pdf आ चुका है। इस पर हम क्लिक करते हैं इस तरीके से। जैसे दोस्तों हमने pdf को ओपन किया तो जो गैलरी से photo डाला हुआ था यहाँ पर दोस्तों pdf में वो दिखाई दे रहे हैं। तो जितने photo मैंने यहाँ पर डाला था उतने photo यहाँ पर आ चुके हैं। दस photo डाला था तो यहाँ पर दस photo मेरे आ चुके हैं। तो इस तरह से दोस्तों आप सभी अपनी गैलरी के photo का pdf बना सकते हो। अब यहाँ से दोस्तों अगर आपको किसी को भेजना है तो यहाँ पर ऊपर आपको एक तीर का आइकॉन दिखाई दे रहा है, इस पर क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ से आप सभी व्हाट्सअप पर किसी को भेज सकते हो या फिर जीमेल से किसी को भेज सकते हो। तो यहाँ पर दोस्तों आप सभी को क्या करना है, व्हाट्सअप पर अगर किसी को भेजना है तो व्हाट्सअप पर क्लिक करना है। उसके बाद pdf को इस तरह से दोस्तों क्लिक करके आप सभी को भेज देना है। तो यहाँ पर दोस्तों pdf भेजेंगे तो आपका pdf यहाँ पर आ जाएगा, जैसा कि आप वीडियो में देख सकते हैं। इस तरीके से pdf दूसरे के पास में पहुँच जाएगा। अगर दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करके जाना, चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना, नोटिफिकेशन बेल को ऑल पे कर देना, ताकि इस तरीके का वीडियो मैं आप सभी के लिए बनाता रहूँ। तो बस मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखो। नमस्कार, गुड बाय, जय हिंद।